दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष अजय माकन ने बुधवार को राजधानी में प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए बीजेपी की वसुंधरा राजे सरकार पर हमला बोला। माकन ने महिला सुरक्षा पर निशाना साधते हुए कहा कि राजस्थान में रोज़ाना चौदह मामले दर्ज हो रहे हैं। देश में राजस्थान की कुल पाँच दशमलव पाँच फ़ीसदी आबादी है, जबकि देश के तेरह फ़ीसदी दुष्कर्म के मामले दर्ज होते हैं। महिला अत्याचार में राजस्थान देश में दूसरे स्थान पर है। अजय माकन ने दावा किया कि राजस्थान में बीजेपी सरकार के खिलाफ लोगों में भारी गुस्सा है और यहां कांग्रेस की सरकार बनेगी।
तो इस सरकार का वायदा था कि एमएसपी पे हम एक स्थायी तंत्र विकसित करेंगे। इनका वायदा था कि राजस्थान में कृषक सुरक्षा अधिनियम हम बनाएँगे। इनका वायदा था कि किसानों को खाद, बीज एवं दवाइयां सरकारी दर पे पंचायत वर उपलब्ध कराया जाएगा। लेकिन हम लोग वापस अगर हम इनकी अगर परफॉर्मेंस में देखें तो क्या है, सौ से अधिक किसान आत्म।
आगामी विधानसभा के चुनाव के दौरान भाजपा राजस्थान में योगी आदित्यनाथ के ज़रिए हिंदुत्व का चुनावी तड़का लगाने जा रही है। राजस्थान में भाजपा का फूल खिलाने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ राजस्थान आएँगे। राजस्थान में योगी आदित्यनाथ करीब 21 स्थानों पर सभा और रैलियाँ करेंगे और भाजपा के पक्ष में वोट मांगेंगे। मोटे तौर पर जिन स्थानों पर योगी आदित्यनाथ की सभाएँ होनी है, उनका भाजपा ने चयन कर लिया है। भाजपा योगी आदित्यनाथ को बतौर स्टार प्रचारक हाड़ौती, मारवाड़ क्षेत्र और Jaipur ज़िले में कई जगहों पर उतारने जा रही है। तेईस नवंबर से योगी आदित्यनाथ का राजस्थान में दौरा शुरू हो जाएगा और इस चुनाव प्रचार के दौरान यूपी के मुख्यमंत्री मरुधरा में कमल का फूल खिलाने के लिए धड़ाधड़ रैलियाँ और चुनावी सभाओं को संबोधित करेंगे। अनिल जी, प्रचार शुरू हो गया है। अमित शाह ने आज प्रदेश में बीकानेर में रोड शो भी किया, युवाओं से संवाद किया और अब योगी आदित्यनाथ को बहुत बड़ा एक स्टार प्रचारक बना के भाजपा उतारने वाली है।
सबसे पहले तो हमारी निगाह इस बात पे रहेगी, भाजपा मैंने 200 में से एक मुस्लिम को टिकट दिया, यूनुस खान को, कैबिनेट मिनिस्टर हैं अभी।
जी।
वो इस मजबूरी में दिया है कि सचिन पायलट जहाँ चुनाव लड़ रहे हैं उनको अटकाने के लिए, जहाँ पचास साठ हज़ार के आसपास मुस्लिम हैं, इसलिए मुस्लिम वोट डिवीजन के लिए। अदरवाइज एक सौ निन्यानवे सीटों पर भाजपा को मुस्लिम प्रत्याशियों की याद नहीं आई। हमारी नज़र इस बात पर रहेगी, क्या योगी आदित्यनाथ यूनुस खान का प्रचार करने उनके यहाँ सभा करने जाते हैं या नहीं जाते हैं।
ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होगा इस इलेक्शनियरिंग में, चुनाव में, कि वो पूरे राजस्थान घूमेंगे, लेकिन जहाँ सचिन पायलट प्रदेश अध्यक्ष लड़ रहे हैं कांग्रेस के, क्या ये वहाँ जाएँगे जहाँ पार्टी का मुस्लिम प्रत्याशी है और जहाँ साठ छियासठ हज़ार वोट मुस्लिम के हैं। एक तो हमारी नज़र इस पर रहेगी। दूसरा, योगी आदित्यनाथ के आने का मतलब फिर राम का मुद्दा, फिर हिंदुत्व का मुद्दा, फिर गौ तस्करी का मुद्दा, गौ कशी का मुद्दा, ये सारे मुद्दे सतह पर आएँगे, सरफेस पर आएँगे, उभरेंगे और उनके आधार पर जनमानस को के भीतर क्या कोई भावनाएं हिचकोले लेती हैं, नहीं लेती हैं, आने वाला समय बताएगा। आ, ये ये एक प्रयोग है भाजपा का जो उत्तर प्रदेश में भाजपा ने किया था, एक भी मुस्लिम को टिकट नहीं दिया था, यहाँ भी एक को दिया पॉइंट फाइव परसेंट जिसे कह सकते हैं। तो अब वो योगी आदित्यनाथ आके क्या वो हवा फैला पाएंगे हिंदुत्व की, जबकि हिंदुत्व के सबसे बड़े चेहरे ज्ञानदेव आहूजा का टिकट तो कट गया, लेकिन फिर भी अब हिंदुत्व की बारी आएगी तो क्या जनमानस उद्वेलित होगा राजस्थान का। देखिए यूपी और राजस्थान में बड़ा फर्क है। हो सकता है राम मंदिर बहुत सारे लोग गए हों कार सेवा करने, पर जो भावनात्मक ज्वार यूपी में उमड़ता है, अयोध्या में और आसपास में और पूरी इलाहाबाद में जगह जगह पर, क्या वैसा उद्वेलन, क्या वैसा भावनात्मक ज्वार राजस्थान में देखा जा सकता है, उभारा जा सकता है?
जी। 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 जी।
ये आने वाला समय बताएगा। जब आडवाणी जी की यात्रा आई थी राम जन्मभूमि को लेके, वो समय और था, आज समय और है, और धर्मपरायण लोगों की पीढ़ी बदल चुकी है, नौजवानों की नई पीढ़ी आ चुकी है, दो पीढ़ियां तीन पीढ़ियां और आ चुकी हैं। इसलिए ये नौजवान जो बेरोजगारी से जूझ रहे हैं, नौजवान जो भविष्य के सवाल से उलझे हुए हैं, उनको राम मंदिर का सवाल, उनको हिंदुत्व का सवाल कितना आकर्षित कर पाता है, इस चुनाव में हमें देखने को मिलेगा। आज हम कुछ कहने की स्थिति में नहीं है, वक्त बताएगा योगी आदित्यनाथ के आने का क्या फायदा मिलता है भाजपा को।
अनिल जी, कांग्रेस ने अपनी स्टार प्रचारकों की सूची बता दी, उसमें मनमोहन सिंह है, राहुल गांधी है, सोनिया गांधी है। भाजपा मोदी जी को ला रहे हैं, अमित शाह को ला रहे हैं, योगी को ला रहे हैं, लेकिन हमारा जो तीसरा मोर्चा इस बार है वो भी बैठने वाला नहीं है। हनुमान बेनीवाल भी खेल की दुनिया के उन सभी बड़े नामों को प्रचार के लिए लाने वाले हैं जो जाट हैं, चाहे उसमें वीरेंद्र सहवाग हों, क्रिकेट स्टार फोगाट बहनें हों, सुशील कुमार हों, वीरेंद्र सिंह हो। तो क्या यहाँ पर भी अब जातिवाद चलेगा?
विजेंद्र सिंह मुक्केबाज।
हाँ सॉरी जी, मुक्केबाज।
अब देखिए कि <laughs> ये तो मतलब ठीक है, खेल के की दुनिया के सितारे आकर राजनीति की दुनिया में अपना हुनर दिखाने की कोशिश करेंगे, खेल दिखाने की कोशिश करेंगे, लेकिन सिर्फ जाट ही क्यों आ रहे हैं, ये सवाल हनुमान बेनीवाल से पूछा जाएगा। और फोगाट बहनें आ रही है, कुश्ती में बड़ा काम किया उन्होंने, वीरेंद्र सिंह ने मुक्केबाजी में बड़ा काम किया, वीरेंद्र सहवाग ने, लेकिन अदर देन जाट दूसरे भी तो खिलाड़ी हैं, और वो किसके साथ आ रहे हैं, किसी के साथ आ रहे हैं क्या?
जी।
तो ये जो स्टार होते हैं, स्टारडम को एनकैश कराने की कोशिश, स्टारडम के पीछे भीड़ को खींचने की कोशिश, ये जो लोग आएँगे इससे हनुमान बेनीवाल जाट युवाओं को आकर्षित करने में सफल हो जाएँगे। और जाट युवा बहुत हद तक इनमें से कईयों को अपना आदर्श मानते होंगे, खेल की दुनिया के आदर्श उनके आदर्श होंगे। तो उस केस में जैसा हमने देखा ना, धर्मेंद्र लड़े जब बीकानेर से बीजेपी की टिकट पे, सब इकट्ठे हो गए जाट, और सनी देओल आ जाए तो उसके पीछे, बॉबी देओल आ जाए तो उसके पीछे।
जी जी जी।
तो ये एक नया पहलू है राजनीति का कि खेल की दुनिया के अपनी जाति के लोगों को लाकर उनसे प्रचार करवाना। तो अब देखना होगा कि वो कहाँ तक सफल होते हैं। लेकिन इसके बाद जो खेल की दुनिया में कहीं अगर ये जातिवाद घुस गया, मैं ये अप्रिहेंड कर रहा हूँ कि दूसरी जाति के भी तो खिलाड़ी हैं, उनके भीतर क्या ये बात नहीं आएगी कि ये जाट थे इसलिए चले गए प्रचार करने, हम जाट नहीं है इसलिए यहाँ बैठे हैं।
जी।
और ये ये जातिवाद जो राजनीति में, राजनीति से इस जरिए घुस ना जाए अंदर खेल की दुनिया में, इसका मुझे डर लग रहा है।